अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ चार डिफरेंट टाइप्स के cut work कट करना और किस तरीके से कपड़े पे पेस्ट करके बनाते हैं इसको ये सिखाऊंगी बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही आसान मेथड के साथ। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले ही राउंड वाला cut work कर लेते हैं। यहाँ बुकरम के जो पीस है दो इंच इसकी चौड़ाई ले ली है, इस तरीके से डबल कर लिया है दोनों पीसीस को और दरमियान में दो इंच इसकी चौड़ाई थी तो एक इंच पे निशान लगा लेंगे, उसका हाफ कर लेंगे और बीच में एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद ये जो बंद वाली साइड से सबसे पहले हाफ इंच का, उसके बाद एक एक इंच का निशान लगा देना है आपने। ये तकोनी शेप बनाऊंगी सबसे पहले मैं यहाँ पे और नीचे वाली साइड पे भी एक एक इंच का निशान लगा देना है और इन पॉइंट्स को कुछ इस तरीके से मिला देना है। इसी शेप में इसको कट कर देना है। देखें तकोनी शेप बहुत ही परफेक्टली दोनों एक साथ कट हो चुकी हैं। चलिए नेक्स्ट कट कर लेते हैं। जो राउंड शेप में कट करेंगे हम लोग, उसमें भी बुकरम के पीस दो इंच चौड़ाई के साथ ले लिए हैं। एक इंच पे निशान लगा के दरमियान में लाइन लगा ली है। सवा इंच का एक कैप ले लिया है, जो भी सिंपल बॉटल का कैप होता है उसके ऊपर उसको इस तरीके से एक साइड से रखेंगे। ऊपर से बस इतना सा मार्जिन छोड़ना है आपने कि वो लाइन ड्रॉ हो सके और वो जो लाइन मिड में हमने ड्रॉ की थी उसके ऊपर रख के कैप को इस तरीके से राउंड शेप लगा के आपने कट कर लेना है। परफेक्टली हो चुके हैं कट। थर्ड वाला कर लेते हैं। इसकी भी दो इंच चौड़ाई ली है बुकरम की, एक इंच पे निशान लगा के दरमियान में लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद फिर से एक कैप ले लिया है सवा इंच का, किसी भी बॉटल का कैप ले सकते हैं आप लोग। और सबसे पहले निशान लगा लेंगे एक इंच का और एक इंच का निशान लगाने के बाद कैप रखेंगे और ये राउंड शेप दे देंगे। फिर से एक इंच का निशान लगाएंगे और कैप रखेंगे और ये राउंड शेप दे देंगे। एक एक इंच का निशान लगा के आपने ये राउंड शेप देते जाना है। उसके बाद ये जो हमने इस तरीके से राउंड शेप दी, ये जो एक इंच का निशान लगाया था उसका हाफ करके इस तरीके से लाइन ड्रॉ करके तिकोनी शेप बनाते जाना है। मिड पॉइंट पे इसको मिलाते जाना है इस तरह। तो ये बड़ा इजी सा इसका पैटर्न रेडी हो जाएगा जिसमें हमने तिकोनी और राउंड शेप को मिला के एक डिज़ाइन क्रिएट किया है। देखें ये पैटर्न हो चुका है इसका रेडी और सेम इसी शेप में अब हम इसको कर लेंगे कट।
ये शेप भी हमारी हो चुकी है रेडी। उसके बाद फोर्थ cut work अपना रेडी कर लेते हैं। सबसे पहला निशान हाफ इंच का लगाया, उसके बाद एक एक इंच का निशान लगाते जाना है। उसके बाद एक इंच का इस तरीके से लंबाई के रुख को निशान लगा के इस तरीके से बॉक्स क्रिएट करना है। एक पॉइंट छोड़ के एक पॉइंट पे आपने ये बॉक्स बनाना है ताकि बीच में गैप रहे इस डिज़ाइन का। एक एक इंच की लंबाई पे इस तरीके से लाइन ड्रॉ करके ऊपर से मिला देना है। तो अब सेम इस शेप में हम इसको कर लेंगे कट। पीछे से मार्जिन कट कर लेंगे। अब कपड़े पे किस तरीके से पेस्ट करके बनाना है, कोई भी cut work आपने लेना है उसको इस तरीके से जहाँ पे भी बनाना है वहाँ कर लेना है पेस्ट। कपड़े की उल्टी साइड पे पेस्ट करना है और एक कपड़े का पीस लेना है, उसकी सीधी साइड और जो sleeves की सीधी साइड है उसको आपस में जोड़ के रख लिया है मैंने। और उस कपड़े को और इस cut work को एक साथ इस तरीके से मिला के साथ साथ सिलाई लगा लेनी है। अब देख सकते हैं इस तरीके से ये जो हमने सिलाई लगाई थी इसके बिल्कुल साथ साथ एक पैर जितना कपड़ा छोड़ते हुए कट कर देना है। कोई भी cut work आपको sleeves पे, Trouser के बॉटम पे या दामन पे कहीं पे भी बनाना है इस तरीके से कर लेना है पेस्ट उसको आपने kameez की उल्टी साइड पे और फिर कपड़ा सीधी साइड पे जोड़ते हुए इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है और फिर ये कट करके उस कपड़े को इस तरीके से उल्टी साइड पे अच्छे से फोल्ड कर देना है। इसकी जो नोकें हैं वो अच्छे से हम निकाल लेंगे, गैप को अच्छे से कर लेंगे सेट और हमारी जो सीधी साइड पे जो है वो बहुत ही परफेक्ट फिनिशिंग आ जाएगी। उल्टी साइड पे ये जो कपड़ा है हमने सीधी साइड पे रख के सिलाई लगाई थी वो फोल्ड कर देंगे और हमारा ये cut work परफेक्टली हो जाएगा रेडी। कोई भी cut work इस तरीके से आप बना सकते हैं किसी भी एरिया पे। ये बहुत इजी मेथड मैंने इस वीडियो में आपको आपके साथ शेयर किया है। अगर इसी ऐसी cut work की डिटेल्स वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मेरे Channel में मौजूद है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ज़रा भी कन्फ्यूजन हो तो वहाँ जाके देख सकते हैं। Thank you. मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा और यहाँ तक वीडियो देख लिया तो लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। अल्लाह हाफिज़।